हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब फ्रेंड। I hope आप सब अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। तो आज मैं फ्रेंड आप लोगों से एक रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, तो वो है कौंच या फिर केवाच। केवाच की रेसिपी। वैसे एक रेसिपी मैं इसकी ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ जो कि है खट्टे में बनाई थी फ्रेंड, लेकिन आज मैं आप लोगों से जो शेयर करूँगी वो बनाऊंगी मैं टमाटर के साथ। कौंच का जो मैं बहुत सारा फायदा है फ्रेंड, आपको बताई भी थी थोड़ा बहुत। तो कौंच में बहुत सारा फायदा होता है फ्रेंड, एकाग्रता में मदद करता है, दमा में मदद करता है, डायबिटीज़ के लिए भी इसका प्रयोग होता है। और इसका जो बीज का पाउडर है या टेबलेट फॉर्म में फ्रेंड, ये मेडिकल स्टोर में भी मिलता है। बहुत सारे रोगों में इसका इलाज, इसको सेवन किया जाता है। और इसे बहुत सारे विटामिन भी, मिनरल्स भी होता है फ्रेंड, जैसे इसमें आयरन होता है, कैल्शियम होता है, मैंगनीज होता है, मैग्नीशियम भी होता है, कॉपर होता है, जिंक होता है। मतलब देखा जाए तो बहुत सारा मल्टीविटामिन इसमें होता है। अगर वीकनेस होता है वो वीकनेस के लिए भी इसके दूर किया जाता है। तो ऐसे बहुत सारे इसके फायदे हैं फ्रेंड, बहुत ज़्यादा फायदे हैं। कौंच, तो कौंच को आप जानती होंगे, जो गांव से जो बिलोंग करते हैं मेरे फ्रेंड्स, उन लोग तो आराम से जानते होंगे फ्रेंड की कौंच मतलब केवाच होता है, जो ब्लैक कलर का एक फली की तरह होता है, जो कि मतलब इमली के टाइप से दिखता है फ्रेंड। मोटाई उसका इमली के जैसे होता है, कच्चा इमली जो होता है वैसे ही मोटा दिखता है। ये सेब भी उसी टाइप से होता है। और इसका ये भी, इसका जो पेड़ है फ्रेंड, पेड़ नहीं लता है या बेल होता है, जैसे कि सेमी वगैरह का होता है, सेम वैसे ही होता है फ्रेंड। और बहुत ही फायदेमंद होता है ये हमारे बॉडी के लिए। और ये जो होता है इसे थोड़ा सा हल्का सा, इसे अगर हम कच्चे फॉर्म में अगर हम छूते हैं तो थोड़ा सा इचिंग हो सकता है, खुजली हो सकता है। तो इसीलिए मैं इसे जब बनाती हूँ फ्रेंड तो कभी कभी खुजली ना हो इसीलिए हाथ में ग्लव्स पहन लेती हूँ। और ग्लव्स नहीं रहता है तो झिल्ली वगैरह को हाथ में बांध के ही बस उसे उबालने के लिए रखती हूँ हाथ से, क्योंकि डायरेक्ट उसे मैं छूने की कोशिश नहीं करती हूँ, क्योंकि कभी कभी हल्का सा इचिंग होता है। कोई कोई केवाच है जिसमें होता है, किसी किसी में ज़्यादा नहीं होता है, लेकिन सभी फायदेमंद होता है फ्रेंड्स। और ये जो केवाच है उसे उबालने के बाद आप उसका छिलका उतार के उसका बीज और उसका जो ऊपर का जो इसके छिलका उतारने के बाद जो उसका पल्प होता है उसे हम यूज़ करते हैं खाना बनाने के लिए। मेन इसका जो ज़्यादा फायदेमंद होता है वो बीज ही होता है फ्रेंड। तो बीज अगर है तो ज़रूर आप बनाइए और इसका फ़ायदा उठाइए, बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है और बनाना बहुत आसान होता है और टेस्ट भी अच्छा लगता है फ्रेंड। ऐसा नहीं कि उसका टेस्ट अच्छा नहीं लगता होगा, ऐसा कुछ नहीं है। जैसे हम लोग सेमी खाते हैं, सेमी का जो बीज का जो टेस्ट होता है सेम थोड़ा थोड़ा मतलब सेम मिलते जुलते मुझे तो उसका टेस्ट लगता है और बहुत टेस्टी लगता है। इसे चाहे तो आप टमाटर में बना लीजिए, चाहे तो खट्टे में बना लीजिए, चाहे तो इसे मसालेदार भी बनाते हैं, जैसे कि जो मसाला हम लोग बनाते हैं कोई मसालेदार सब्जी का ग्रेवी, उस टाइप से भी इसे हम बना सकते हैं। बाकी आपकी मर्जी फ्रेंड, आप किस टाइप से पसंद करते हैं। तो मैं आपसे एक रेसिपी शेयर की थी खट्टे में, आज मैं शेयर करने वाली हूँ टमाटर के साथ। तो देखिएगा, आपको जो अच्छा लगे आप बनाइएगा। और आगे भी अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा फ्रेंड्स। और सभी से जो रिक्वेस्ट है कि जो मेरे चैनल में अगर पहली बार आए होंगे उसे अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक करके शेयर जरूर कीजिएगा फ्रेंड्स। हो सकता है आपके कोई फ्रेंड को हेल्पफुल हो ये वाला वीडियो, तो ज़रूर शेयर करने की कोशिश कीजिएगा। और हमारे यूट्यूब फैमिली में आपको जो नए सब्सक्राइबर, जो नए मेरे फ्रेंड्स जुड़े हैं, उन सभी को बहुत बहुत दिल से धन्यवाद जो मेरे चैनल से जुड़े और मेरे यूट्यूब फैमिली का एक हिस्सा बने। तो प्लीज़ फ्रेंड ऐसे ही हमारी यूट्यूब फैमिली को आप लोग बढ़ाते जाइए जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ जाए और हमारा फैमिली भी बड़ा हो जाए। तो चलिए फ्रेंड अब आगे मैं बनाती हूँ अपना रेसिपी, आप भी देखिए और इन्जॉय कीजिए और अपना कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आप लोगों ने कौन कौन ट्राई किया और कि आपकी तरफ इसे क्या क्या नाम से जाना जाता है ये भी मुझे बताइएगा, क्योंकि मेरे तरफ से इसे केवाच बोलते हैं और इसे आयुर्वेदिक में वैसे कौंच नाम से सभी जानते हैं। तो अगर आपके तरफ कुछ और नाम बोलते होंगे तो ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा फ्रेंड। और आप लोग का कमेंट का जवाब मैं नहीं दे पा रही हूँ उसके लिए आप सभी से सॉरी बोल रही हूँ फ्रेंड, क्योंकि थोड़ा सा नेटवर्क प्रॉब्लम हो रहा है फ्रेंड। अभी थोड़ा सा नेटवर्क ऐसा है कि जल्दी जल्दी मेरा जो कमेंट बॉक्स है वो खुलता नहीं है, आप लोग को रिप्लाई नहीं कर पाती हूँ। तो इसीलिए कभी कभी मैं वीडियो के लास्ट में आप लोगों से थोड़ा थोड़ा उसका आंसर देने की कोशिश करती हूँ। और वैसे जितने लोग कमेंट करते हैं उन सभी को बहुत बहुत thank you friend. आप लोग ऐसे कमेंट करते रहिए, आप लोग जो कमेंट करते हैं मुझे पढ़ के बहुत खुशी होती है। तो प्लीज़ आप लोग कमेंट करना कभी बंद नहीं करना, आप कमेंट करते रहना। आप लोग का कमेंट करके मुझे और अच्छा लगता है, आप लोग के लिए और नई नई रेसिपी लाने की कोशिश करती हूँ फ्रेंड। तो प्लीज़ आप लोग अपना कमेंट करते रहना, सपोर्ट बनाए रखना फ्रेंड। और सभी को एक बार फिर से दिल से thank you friends. तो चलिए फ्रेंड अभी मैं बनाती हूँ केवाच की सब्जी जो आप लोगों से मैं शेयर कर रही हूँ। तो जरूर आप लोग पूरा वीडियो लास्ट तक देखिएगा फ्रेंड। और देखने के बाद अगर आपको अच्छी लगती है वीडियो, रेसिपीज अच्छी लगती है तो लाइक कर दीजिएगा फ्रेंड। तो चलिए फ्रेंड बना।
तो ये देखिए फ्रेंड, केवाच इस टाइप से दिखता है और इसे मैं ग्लव्स पहन के ही पकड़ रही हूँ क्योंकि खुजली हो जाता है कभी कभी कोई कोई केवाच में। तो ये केवाच जो है देखिए मोटा, मतलब हरा वाला जो इमली रहता है उसके जैसे दिख रहा है। इमली जब कच्चे में इस टाइप से ही होता है फ्रेंड, तो इमली के जैसे ही सेम ये दिख रहा है। और इसे हम उबाल के ही यूज़ करते हैं, इसे कच्चा नहीं बनाते हैं फ्रेंड। तो इसे पहले उबाल लेते हैं, कुकर में उबाल लीजिए, चाहे आप ऐसे ही उबाल लीजिए कढ़ाई वगैरह में रख के कुकर में उबाल लीजिए फ्रेंड। एक सीटी लगा लीजिए, ज़्यादा सीटी लगाने की ज़रूरत नहीं है। और उसके बाद इसके छिलका को उतार लीजिए और छिलका उतारने के बाद इसे अंदर का बीज को निकाल लीजिए। और अंदर का बीज निकालने के बाद ऊपर का जो इसका जो सॉफ्ट वाला जो परत है उसे निकाल लीजिए और अंदर का हार्ड वाला को फेंक दीजिए, क्योंकि वो यूज़ नहीं होता है, क्योंकि पकता ही नहीं फ्रेंड, वो छिलका रहता है पूरा हार्ड वाला। तो सबको ऐसे ही साफ़ कर लीजिए, बहुत ईजी होता है फ्रेंड इसे निकालना। देख सकते हैं इसका जो छिलका है आसानी से निकल जाता है।
और छिलका के बाद अंदर का जो ये गुदा है या पल्प है, जिसे हम पल्प बोल सकते हैं, इसे आप चाकू की सहायता से निकाल लीजिए। इसका जो पल्प है फ्रेंड थोड़ा सा पतला था क्योंकि इसका बीज जो है मोटा हो चुका है, तो इसलिए कम था। किसी किसी में थोड़ा सा ज़्यादा अच्छे से निकल जाता है, इसमें कम निकल रहा है। तो चाकू से मैं जितना निकलेगा उतना निकाल लेती हूँ क्योंकि इसका बीज जो है बड़ा हो चुका है ज़्यादा। तो ये देखिए बीज, मेन इसका जो ज़रूरी चीज़ है वो बीज ही है फ्रेंड। बीज ही है जो बहुत सारे चीज़ों में यूज़ होती है, जैसे इसका मेडिसिन्स वगैरह, कैप्सूल फॉर्म वगैरह, या फिर इसका पाउडर भी मिलता है। तो बीज बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो हमें तो मेन बीज ही चाहिए सब्जी के लिए। और छिलका को फेंक दीजिए। तो सभी को ऐसे ही साफ़ कर लीजिए फ्रेंड। और उसके बाद इसे 1-2 घंटा हम धूप में रख देते हैं। चाहे तो आप तुरंत भी बना सकते हैं, पर धूप में अगर रखने के बाद बनाएंगे तो बहुत अच्छे से भुनते बनता है और बहुत अच्छा बनता है। इसलिए थोड़ा सा इसे धूप दिखा देती हूँ मैं। जैसे जिमीकंद का सब्जी को भी थोड़ा सा हम तुरंत उबालने के बाद उसे थोड़ा देर धूप में रखते हैं फ्रेंड, तो ज़्यादा अच्छा से बनता है सब्जी। तो वैसे ही इसे भी करती हूँ फ्रेंड, थोड़ा सा धूप में रख देती हूँ और उसके बाद मैं इसे सब्जी बनाती हूँ। तो इसको देखिए इस टाइप से भी आप निकाल सकते हैं। इसका जो ऊपर का जो छिलका है, बहुत इजी होता है इसे साफ़ करना। ये देखिए इसमें जो ऊपर में जो इसका जो गुदा है, इसका जो पल्प बहुत कम है इसमें। किसी किसी में बहुत अच्छा रहता है फ्रेंड। इसका जो बीज अगर थोड़ा छोटा रहता है ना, तो इसका जो पल्प बहुत आसानी से जैसे सेमी का जो छिलका रहता है वैसे निकल जाता। पर इसमें बीज बड़ा हो चुका था, इसलिए इसका जो ऊपर का जो पल्प है बहुत कम है इसमें।
लड़का ना आ।
तो सभी को देखिए मैं निकाल ली हूँ। अब इसे धूप में रख देती हूँ 2-3 घंटे के लिए। 1 घंटे में ये काफ़ी रहता है अगर रखेंगे तो। देखिए धूप में रखने के बाद इस कैसे हो गया, सूख गया है थोड़ा सा। अब इसे हम सब्जी बनाते हैं। तो सब्जी बनाने के लिए एक बर्तन में तेल ले लीजिए और उस तेल में हम गर्म होने पे इसे डाल के अच्छे से फ्राई करके निकाल लेते हैं। तो देखिए अच्छे से भुन जाता है। इसीलिए इसे धूप में रखते हैं कि ये चिपकता नहीं है जब इसे अच्छे से सूख जा रहा था थोड़ा सा तो। और उसके बाद इसे निकाल लीजिए एक बर्तन में। इसकी एक रेसिपी मैं खट्टे में बनाई हूँ फ्रेंड, आज मैं टमाटर में बना रही हूँ। तो खट्टे में अगर देखना है तो एक रेसिपी और है, इसका लिंक मैं यहाँ पर शेयर करूँगी, उसे चेक कर लीजिएगा। तो ये देखिए कढ़ाई में तेल गरम कर दीजिए और उसके बाद उसमें यहाँ पर मैं सरसों तेल यूज़ कर रही हूँ फ्रेंड। जैसा कि आप जो मेरे चैनल में शुरू से जुड़े हैं वो सब जानते होंगे कि मैं सरसों तेल से ही मतलब ज़्यादातर रेसिपी सरसों तेल में ही बनाती हूँ, मैं सरसों तेल ही यूज़ करती हूँ। तो ये देखिए तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा हींग। सब्जियों में हींग डालने से टेस्ट बढ़ जाता है। और उसके बाद डाल देंगे एक कटा हुआ प्याज।
और इसे भी थोड़ा देर भूनते हैं। और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा, मतलब जितना हमको ज़रूरत हो उतना हल्दी पाउडर। मैं ज़्यादातर कोशिश करती हूँ कि प्याज डालने के बाद हल्दी डालूँ, क्योंकि सब्जी का कलर बहुत अच्छा आता है फ्रेंड। कभी कभी ही है जो थोड़ा सा भूल जाती हूँ तो नहीं डालती, पर मैं कोशिश करती हूँ कि हल्दी डालूँ। तो देखिए हल्दी डाल दी हूँ। अब उसके बाद मैं यहाँ पर डाल रही हूँ ये जो है हरा धनिया, जो फर वाला धनिया का सीजन है फ्रेंड, तो फर वाला धनिया और लहसुन और मिर्ची, ये उसका पेस्ट है। तो इसका पेस्ट को मैं थोड़ा सा, मतलब वो जो छोटा वाला जो खलबत्ता होता है फ्रेंड, उसी में कूटी हूँ। चाहो तो आप इसे ग्राइंड भी कर सकते हैं और उसको बहुत अच्छा फ्लेवर आता है अगर हम लहसुन मिर्ची और धनिया का ये वाला जो पेस्ट अगर यूज़ करते हैं। विंटर सीजन में ये जो धनिया है मिलता है फ्रेंड, हर सब्जी का स्वाद बढ़ जाता है, चाहे चटनी हो चाहे सब्जी हो। तो मैं सभी सब्जियों में इसे बनाती हूँ और डालती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है इसका टेस्ट जो है। अगर आप ये वाला धनिया नहीं है तो यहाँ पर धनिया पाउडर आप जैसे नॉर्मल सब्जी में डालते हैं वैसे ही डाल सकते हो। और वहाँ पर आप सिर्फ लहसुन कूट कर डाल दीजिए, लहसुन और मिर्ची कूट कर, अगर धनिया नहीं है फर वाला तो। और उसके बाद डाल देती हूँ टमाटर। यहाँ पर मैं टमाटर थोड़ा ज़्यादा यूज़ की हूँ, करीब मैं यहाँ पर 4 टमाटर डाल रही हूँ। जैसे नॉर्मल सब्जी हम 2 टमाटर यूज़ करते थे, तो यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा यूज़ कर रही हूँ, 4 टमाटर ली हूँ। और उसके बाद नमक डाल देती हूँ टमाटर को जल्दी से सॉफ्ट और पकने के लिए। नमक डालने से टमाटर जो होता है फ्रेंड बहुत जल्दी से सॉफ्ट हो जाता है और अच्छे से पक जाता है। इसीलिए अगर आप कभी भी सब्जी बनाते हैं तो टमाटर डालने के बाद नमक ज़रूर डालिए। तो नमक डालने से जल्दी से देखिए हमारा टमाटर जल्दी से सॉफ्ट होना शुरू हो गया और बहुत अच्छे से मैश हो जाता है सब्जी में। और उसके बाद ये जो हम लोग फ्राई करके रखे थे कौंच का बीज, उसे डाल देते हैं। कौंच को केवाच भी बोलते हैं। मैं बार बार आपको बताई हूँ फ्रेंड कि केवाच और कौंच सेम ही है, दोनों एक ही है। तो देखिए इसे भून लीजिए। और अगर आप इसे चाहते हैं थोड़ा सा ग्रेवी वाला बनाना तो हल्का सा पानी भी आप डाल सकते हैं, और नहीं तो ऐसे ही सूखा भुंजिया बना लीजिए। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा जीरा पाउडर और धनिया पाउडर डालने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड, क्योंकि हम धनिया जो है यहाँ पर फर वाला धनिया यूज़ किए थे। अगर फर वाला धनिया नहीं डाले हैं तो आप यहाँ पर धनिया पाउडर भी डाल सकते हैं। बस इसे ढक कर अच्छे से पकने दीजिए। और ये देखिए ये पक गया है। इसे हम अच्छे से और मिक्स कर लेते हैं। अच्छे से जब ये भून जाता है, तेल छोड़ने लगता है हमारा सब्जी, तो हमारा सब्जी तैयार हो जाता है फ्रेंड्स, और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसे आप रोटी के साथ, चावल के साथ, किसी के साथ भी आप खा सकते हैं। और अगर आपको ग्रेवी वाला सब्जी पसंद है तो हल्का सा यहाँ पर आधा गिलास करीब पानी डाल के आप इसे ग्रेवी वाला भी बना सकते हैं सब्जी को।
तो इसका बीज जो है बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, इसका जो स्वाद है बहुत अच्छा लगता है, बीज का जो स्वाद है। और बीज जो है बहुत फ़ायदेमंद होता है। और एक साइड में दूसरा सब्जी और बना रही हूँ फ्रेंड, जो कि सेमी आलू मटर की सब्जी है। तो ये सब्जी भी मेरा तैयार हो गया है फ्रेंड। और दूसरे साइड में मैं बना रही हूँ कौंच का बीज की सब्जी। तो ये देखिए ये भी तैयार हो गया है। अब गैस को बंद कर देती हूँ, मेरा सब्जी तैयार हो गया है। तो चलिए अब फिर मैं आपसे बात करती हूँ। और मेरा दाल भी बन गया है फ्रेंड्स।
तो मेरा सब्जी तो बन गया फ्रेंड, और आप लोगों ने देखा भी होगा पूरा वीडियो। तो कैसा लगा फ्रेंड बताइएगा ज़रूर। तो चलिए फ्रेंड मैं वीडियो को यहीं पे ख़त्म कर रही हूँ। I hope आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक करना ना भूलना। तो चलिए friend, okay bye, thank you.